हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to Plant Caregiver. Way permanent और हार्डी प्लांट जिन्हें आप बोतल में भी ग्रो कर सकते हैं, लंबे समय तक बोतल में रह जाते हैं और तो और बोतल में देखने में भी बहुत ही सुंदर लगते हैं। उन परमानेंट प्लांट के बारे में मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो इस लिस्ट में जो पहला प्लांट है वो तो ये पर्सलिन और पोर्चुलाका ही होंगे। देख सकते हैं बोतल में लगे हुए हैं और बहुत ही सुंदर लगते हैं जब इस तरह से ढेर सारे फ्लावर एक ही प्लांट पर होता है। वैसे पोर्चुलाका प्लांट कटिंग से भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और आजकल तो नर्सरी में काफ़ी सारे कलर में देखने को मिल रहे हैं और प्राइस भी इसका कोई ज़्यादा नहीं होता है। टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में पॉली बैग में बहुत ही आसानी से मिल भी जाता है। तो इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिएगा और हो सके तो बोतल में ही ग्रो करिएगा। वैसे इस तरह का जो ये जो आप देख रहे हैं ये देसी वेराइटी का है और देसी वेराइटी का हाइब्रिड जो वेराइटी आती है उसके कंपैरिजन में ये बहुत ही हार्डी होता है और बोतल में अच्छे से ग्रो हो जाता है और ढेर सारी ब्लूमिंग भी करता है। इस लिस्ट में दूसरा प्लांट है ये पर्पल हार्ट। देख सकते हैं हार्ट शेप में ही इस पर इस तरह के फ्लावर खिलते हैं और बहुत ही हार्डी ये प्लांट भी होता है। इस कलर में काफ़ी कम प्लांट नर्सरी में देखने को मिलते हैं, तो इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिएगा। और देख सकते हैं छोटी सी बोतल में ये ग्रो कर रहा है और बहुत ही सुंदर भी देखने में लग रहा है। जब इसकी कुछ ब्रांचेस काफ़ी लैगी हो जाती हैं तो उसे आप कट करते हैं तो उनके रूट से ही नए नए सूट्स निकलते हैं और फिर से प्लांट आपका और भी घना हो जाता है। इसलिए इसमें अगला प्लांट है ये एलोवेरा। ये भी छोटे कंटेनर में या फिर कहें कि बोतलों में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और देखने में भी सुंदर लगता है, विंटर में ब्लूमिंग भी करता है। इसलिए इसमें अगला प्लांट है ये रियो। ये भी बोतल में देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और लंबे समय तक ये प्लांट भी बोतल में रह जाता है। इसकी प्रूनिंग करते रहते हैं तो पर्पल हार्ट की तरह इसकी भी जड़ों से नए नए सूट्स निकलते हैं और प्लांट देखने में और भी सुंदर लगता है जब नए सूट्स या फिर कहें नए पत्तियां इस प्लांट पर आती हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये स्पाइडर प्लांट। बहुत ही हार्डी ये प्लांट है। एक बार ही इस प्लांट को ऐड करने की ज़रूरत होती है क्योंकि इनमें नए नए रनर आते हैं और उसमें ढेर सारे प्लांट बनते हैं, तो इसे ग्रो करना बहुत ही आसान है। इसका प्राइस भी नर्सरी में ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ ही होता है, तो इसे भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ग्रीनरी ऐड करने के लिए या फिर कहें गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए प्लांट बढ़िया होता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये स्नेक प्लांट। ये भी बोतल में देख ही सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है और बहुत ही हार्डी, खासकर ये वाली वेराइटी जो कि मैंने कंटेनर में लगा रखी है, बहुत ही हार्डी होता है। एक ही प्लांट मैंने लगाया था, देख सकते हैं ढेर सारे नए नए बेबी प्लांट इसमें आए हुए हैं। तो इस प्लांट को भी आप बोतल में लगा सकते हैं। और इसका प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट होता है। कुछ नर्सरीज में इससे भी कम में नर्सरी में देखने को मिल जाता है। और यह है अगेव, फ़िलहाल तो मैंने इसे कंटेनर में लगाया है, लेकिन बोतल में भी मैंने इसे लगाया है, वो मैं आपको इसी वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो इसे भी आप बोतल में लगा सकते हैं। ये है अजूबा, इसे भी आप बोतल में लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये प्लांट भी लगता है। ये तो फ़िलहाल काफ़ी बड़ा हो चुका है, तो हो सकता है कि आपको दिखने में सुंदर ना लग रहा हो। और यह है पेंसिल कैक्टस, इससे भी मैंने काफ़ी सारी बोतलों में लगाया है, तो इसे भी आप बोतल में बेफिक्र होकर लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं ये एक बोतल है और इसमें सात से आठ प्लांट लगे हुए हैं। छोटी वेराइटी का स्नेक प्लांट, ये है अगेव, देख सकते हैं इसमें इस तरह की एरिया रूट भी आई हुई है। इसके अलावा यह है पेंसिल कैक्टस, एलोवेरा, तो इस तरह के काफ़ी सारे प्लांट को मैंने एक ही बोतल में लगा रखा है। काफ़ी पुरानी ये भी बोतल हो गई है, वीडियो भी आपके साथ मैंने शेयर किया था जब मैंने इसे बनाया था। और ये है सिंगोनियम, इससे भी आप बोतल में लगा सकते हैं। ये भी काफ़ी पुराना मेरा कंटेनर है, बहुत ही हार्डी ये सिंगोनियम भी प्लांट होता है, खासकर ये वाली वेराइटी कटिंग से भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और बोतल में भी या फिर कहें छोटे कंटेनर में भी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। तो इस सिंगोनियम प्लांट को भी आप बेफिक्र होकर बोतल में लगा सकते हैं। मैंने भी काफ़ी सारी बोतलों में इसे ग्रो कर रखा है। स्पेस की कमी अगर आपके पास है तो बोतल एक बढ़िया ऑप्शन होता है। छोटे कंटेनर में ही ढेर सारे प्लांट लगाकर आप ढेर सारे प्लांट अपने गार्डन में कम स्पेस में ऐड कर सकते हैं। और ये है डेविस बैकबोन का प्लांट, देख सकते हैं ये भी बोतल में लगा हुआ है और देख ही सकते हैं बहुत ही सुंदर लगता है। कटिंग से भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। नर्सरी या फिर पार्क वगैरह में बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाता है, तो इसकी आप कटिंग भी ला सकते हैं। और ये है कलांचो का प्लांट, इसे भी आप बोतल में ग्रो कर सकते हैं। विंटर में इस तरह के सुंदर फ्लावर इस पर खिलते हैं। और ये है वॉन्डरिंग जू, इसे भी आप बोतल में ग्रो कर सकते हैं। बोतल या फिर छोटे कंटेनर या फिर कहें हैंगिंग बास्केट, सभी में ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। और बात करें प्राइस की तो इसका प्राइस नर्सरी में ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ होता है पॉली बैग में। तो इसे भी आप बोतल वगैरह में ग्रो कर सकते हैं। गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए ये प्लांट भी बढ़िया होता है।
और ये है टर्टल वाइन। काफ़ी सारी वेराइटीज़ में आजकल नर्सरी में ये प्लांट देखने को मिलता है। प्राइस भी कोई ज़्यादा नहीं होता है, ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ ही होता है। और इस प्लांट को भी आप बोतल या फिर छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं। इससे भी मैंने काफ़ी सारी बोतलों में ग्रो किया था। विंटर में मैंने सभी को प्रून कर दिया था, लेकिन समर आने पर जो भी जड़ वगैरह रह जाती हैं उसी से पूरा कंटेनर ये भर जाता है। और ये है मनी प्लांट, ये भी बोतल या फिर छोटे कंटेनर में सुंदर लगता है। और इसे भी मैंने काफ़ी सारी बोतलों में ग्रो किया है और इस तरह से वॉल पर हैंग किया है। वॉल पर हैंग कर सकते हैं या फिर इंडोर सजाने के लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बोतल में ग्रो करिए और जब आपको सजाना हो तो एक बढ़िया सेरेमिक पॉट में इस बोतल को ही डाल दीजिए। और ये है अजवाइन, इससे भी आप बोतल में ग्रो कर सकते हैं। ये भी बहुत ही सुंदर लगता है बोतल या फिर हैंगिंग बास्केट में। हैंग किया होता, हुआ होता है ये प्लांट तो देख ही सकते हैं, इसकी खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। तो इसे भी आप बोतल वगैरह में ग्रो कर सकते हैं। कटिंग से भी ग्रो हो जाता है तो ये प्लांट आपको कहीं पर भी देखने को मिले तो आप इसकी कटिंग ला पाएँ तो ज़रूर लाइएगा और बोतल वगैरह में इस प्लांट को ज़रूर ग्रो कीजिएगा। देख सकते हैं ये प्लांट बोतल में ही लगा हुआ है और हमारे यहाँ इसके, इनके पत्तों के पकौड़े भी बनाए जाते हैं। और यह विडेलिया, फ़िलहाल तो मैंने इसे हैंगिंग बास्केट में ग्रो किया हुआ है, लेकिन काफ़ी सारी बोतलों में भी मैंने इसे ग्रो किया। कंडीशन उनकी उतनी अच्छी नहीं है तो अभी मैंने कुछ ही दिन पहले ग्रो किया है, तो जैसे ही वो ग्रो हो जाएंगे अच्छे से तब मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा। और यह है जेड प्लांट, इसे भी आप बोतल में ग्रो कर सकते हैं। और यह है क्रीपिंग चार्ली, इससे भी आप बोतल में ग्रो कर सकते हैं। मैंने किया है, इसकी भी कटिंग मैंने ग्रो किया है, क्योंकि इसे मैंने कुछ ही दिन पहले अपने गार्डन में ऐड किया है। तो मैं सोच रहा हूँ कि पहले ये कंटेनर में अच्छे से ग्रो हो जाए तब मैं इसे बोतलों में ग्रो करूँ, क्योंकि जब भी आप प्लांट परचेज़ करके अगर आप नर्सरी से लाते हैं तो डायरेक्ट उसे बोतल में ग्रो करने की बजाय आप उसे किसी बढ़िया कंटेनर में ग्रो करिए। जब प्लांट बहुत ज़्यादा हो जाए तब आप उन्हें बोतलों में ग्रो करिए, क्योंकि कई बार हम बोतलों में नर्सरी से परचेज़ करके प्लांट लाते हैं तो वो ओवर वाटरिंग या फिर अंडर वाटरिंग की वजह से ख़राब हो जाते हैं, तो हमें काफ़ी दुख होता है। इसलिए नर्सरी से अगर आप परचेज़ करके प्लांट लाते हैं तो डायरेक्ट आप बोतल में मत ग्रो करिए, उसे आप मिट्टी के गमले या फिर प्लास्टिक के गमले में ग्रो करिए, क्योंकि बोतलों में पानी काफ़ी स्टोर रहता है अगर आप अच्छी मिट्टी नहीं तैयार करते हैं। लेकिन अगर आप अच्छी मिट्टी तैयार करते हैं, जैसे कि sand, cocopeat, vermi compost, cow dung compost, ये सब मिक्स करके अगर आप बोतल के लिए मिट्टी तैयार करते हैं, तब तो आप नर्सरी से परचेज़ करके भी प्लांट इनमें ग्रो कर सकते हैं। वैसे मैं डायरेक्ट ऐसा नहीं करता हूँ, मैं पहले कंटेनर में प्लांट को अच्छे से ग्रो कर लेता हूँ और फिर उनकी कटिंग को मैं बोतल वगैरह में ग्रो करता हूँ। तो ये आप भी ऐसा कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।